नमस्कार, स्वागत है Bharat Yojna पे। मेड इन India तोप के गोले पहुंचे ukraine. दोस्त रूस के विरोध के बावजूद भी भारत ने नहीं रोका। रिश्तों में खटास का बड़ा दावा किया जा रहा है। बताया जा रहा है कि जो Indian weapons जो हैं वो ukraine को दिया जा रहा है। तो इसी टॉपिक के बारे में आज हम डिस्कस करने वाले हैं। रूस और ukraine का युद्ध चल रहा है। इस बीच भारतीय तोप के गोले ukraine में इस्तेमाल होने की खबर आई है। news एजेंसी राइटर्स ने रिपोर्ट में दावा किया है कि भारत की ओर से यूरोपीय देशों को सप्लाई किए गए तोप के गोले ukraine पहुंच रहे हैं। इस पर रूस आपत्ति भी कर चुका है। रूस के खिलाफ ukraine युद्ध में भारतीय तोप के गोले का इस्तेमाल कर रहा है। भारतीय हथियार निर्माताओं की ओर से इन्हें यूरोप के देशों को बेचा गया था, बाद में इन्हें ukraine भेज दिया गया। news एजेंसी राइटर्स ने यह खुलासा किया कि रिपोर्ट में कहा गया है, रूस के विरोध के बावजूद भारत ने व्यापार रोकने के लिए हस्तक्षेप नहीं किया। रिपोर्टर्स में सूत्रों और सीमा शुल्क के डेटा के आधार पर कहा गया है कि रूस के खिलाफ ukraine की रक्षा का समर्थन करने के लिए हथियारों का ट्रांसफर एक वर्ष से अधिक समय हो रहा है। भारतीय हथियार निर्यातन नियम हथियारों के इस्तेमाल को उन्हीं वक्त सीमित करता है जिन्होंने उसे खरीदा है। अनधिकृत ट्रांसफर होने पर भविष्य में बिक्री रोकी जा सकती है। रिपोर्टर ने तीन भारतीय अधिकारियों के हवाले से कहा गया कि रूस ने कम से कम दो मौकों पर इस मुद्दे को उठाया। इसमें रूसी विदेश मंत्री सर्गेई लावरोव और डॉक्टर एस जयशंकर के बीच हुई जुलाई में मीटिंग भी शामिल है। राइटर्स की रिपोर्ट के मुताबिक रूस और भारत के रक्षा मंत्रालय ने इससे जुड़े सवाल का जवाब नहीं दिया। जनवरी में भारतीय विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता रणधीर जायसवाल ने कहा था कि भारत न ukraine को तोपखाने के लिए गोले नहीं बेचे हैं। कितने हथियार भेजे गए हैं अभी तक? रिपोर्टर ने कहा कि भारत के हथियार का इस्तेमाल ukraine युद्ध में बेहद कम मात्रा में हुआ है। एक अधिकारी का अनुमान है कि ukraine ने जितने भी गोला बारूद का आयात किया है ये उसका एक फीसदी से भी कम होगा। रिपोर्टर में इस बात की पुष्टि नहीं हो सकी कि ये यूरोप के देशों ने ukraine को दान में दे दिया या फिर उसे बेचा है। ukraine को भारतीय युद्ध सामग्री भेजने वाले यूरोपियन देशों में इटली और चेक गणराज्य भी शामिल है। ये ukraine के लिए यूरोपीय संघ के अलग भी हथियार भेज रहे हैं। ukraine युद्ध में सरकारी स्वामित्व वाली कंपनी यंत्र India के हथियार इस्तेमाल हो रहे हैं। भारत ने नहीं की कार्रवाई। तो जितना भी ये जो इनडायरेक्टली भी जो वेपन्स है, indian weapons, वो यूज़ कर रहा है ukraine, उस पर भारत कार्रवाई भी नहीं किया। भारतीय अधिकारी ने कहा कि भारत स्थिति पर नज़र बनाए हैं, लेकिन ट्रांसफ़र की जानकारी रखने वाला एक रक्षा उद्योग के कार्यालय कार्यकारी के साथ उन्होंने कहा कि आपूर्ति को कम करने के लिए भारत ने कोई कार्रवाई नहीं की। ukraine, इटली, स्पेन और चेक गणराज्य के रक्षा मंत्रालयों ने भी इस पर कोई टिप्पणी नहीं की। ukraine को सबसे ज़्यादा समर्थन अमेरिका देता है। हाल ही में अमेरिका और भारत का रक्षा सहयोग बढ़ा है। इसके अलावा भारत का रूस से भी अच्छा संबंध है, जो उसके हथियारों का प्रमुख सप्लायर रहा है। भारत रूस के खिलाफ पश्चिमी नेतृत्व में शामिल होने से इनकार कर चुका है। भारत बोला ukraine को हथियार भेजने की रिपोर्ट गलत। विदेश मंत्रालय ने कहा भारत का रिकॉर्ड बेदाग नहीं हुआ, नियमों का उल्लंघन नहीं किया। भारत से गोला बारूद ukraine भेजे जाने से जुड़ी राइटर्स की एक रिपोर्ट पर भारत सरकार ने कड़ी आपत्ति जाहिर की है। भारतीय विदेश मंत्रालय ने इसे गलत और शरारतपूर्ण बताया है। विदेश मंत्रालय ने बयान में इस मीडिया रिपोर्ट के भ्रामक और झूठी झूठी बताते हुए खारिज किया है। मंत्रालय ने कहा, मिलिट्री एक्सपोर्ट के मामले में अंतर्राष्ट्रीय मानकों का पालन करने में भारत का अभूतपूर्व रिकॉर्ड रहा है। रिपोर्ट पर सवालों का जवाब देते हुए गुरुवार को विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता रणधीर जायसवाल ने कहा, हमने राइटर्स की रिपोर्ट देखी है, यह अटकलें लगाने वाली और भ्रामक है। इसमें नियमों का उल्लंघन की बात कही गई है, जबकि ऐसा कुछ भी नहीं है। विदेश मंत्रालय ने कहा कि मिलिट्री सामानों के निर्यात को लेकर भारत अंतर्राष्ट्रीय कानून का पालन करता है और इसमें भारत का ट्रैक रिकॉर्ड बेदाग है, इसमें दाग नहीं लगा है। मंत्रालय ने कहा, भारत अपना डिफेंस एक्सपोर्ट को परमाणु अप्रसार से जुड़े अंतर्राष्ट्रीय दायित्वों को ध्यान में रखकर करता है। साथ ही भारत का खुद का मजबूत कानूनी व नियामक ढांचा भी इस पर कंट्रोल करता है, जिसमें हथियारों को इस्तेमाल करने वाले ये दायित्व व प्रमाणन का समग्र मूल्यांकन शामिल है। और यहाँ पे आप ट्वीट भी देख सकते हैं, हमारे जो रणधीर जायसवाल हैं वो यहाँ ट्वीट किए हुए हैं विदेश मंत्रालय। रूस ने भारत से की शिकायत। रिपोर्ट में ये भी कहा गया कि जुलाई में रूसी विदेश मंत्री सर्गेई लावरोव और भारतीय विदेश मंत्री एस जयशंकर के बीच बैठक हुई थी। इसमें इस मसले को उठाया गया था। रिपोर्टर के मुताबिक भारत सरकार के दो सूत्रों और डिफेंस मिनिस्ट्री के दो सूत्रों ने राइटर्स को बताया था कि ukraine जिस गोला बारूद का इस्तेमाल कर रहा है, भारत ने उसका बहुत कम मात्रा में उत्पादन किया है। एक अधिकारी ने अनुमान लगाया कि जंग शुरू होने के बाद कीव ने जितने गोले बारूद खरीदे होंगे, ये उसका एक परसेंट भी नहीं है। सरकारी कंपनी यंत्र India ने बनाए गोले बारूद। ये जो गोले बारूद बना है ये यंत्र India कंपनी है, सरकारी कंपनी। रिपोर्टर में बताया गया था कि ये हथियार यंत्र India नामक सरकारी कंपनी ने बनाए हैं। इस कंपनी का हेडक्वार्टर नागपुर में है। ये कंपनी अक्टूबर 2021 में बनी थी। भारत ने हथियारों के निर्यात को लेकर नियम तय किए हुए हैं। इनके मुताबिक जो देश भारत से हथियार खरीद रहा है केवल वही उनका इस्तेमाल कर सकता है। अगर हथियार दूसरे देश भेजे जाते हैं तो कंपनी हथियारों की डिलीवरी रोक सकती है। एक साल से चल रहा है हथियारों का ट्रांसफर। ये जो ट्रांसफर है बताया जा रहा है कि एक साल से चल रहा है। सूत्रों के अनुसार कस्टम डेटा के हिसाब से रूस के खिलाफ ukraine की रक्षा के लिए गोला बारूद का ट्रांसफर एक साल से ज्यादा समय से जारी है। भारतीय हथियार निर्यात नियमों के अनुसार हथियारों का उपयोग केवल उसी खरीदार द्वारा किया जा सकता है जिसे पहले से घोषित किया गया हो। मिली जानकारी के अनुसार बिना अनुमति के ट्रांसफर होने वाले भविष्य की बिक्री रद्द की जा सकती है। अब भारत जो है यूरोपियन देश को बेचा है, जैसे कि इटली का नाम आ रहा है, तो जिसको भारत बेचा वही इस्तेमाल कर सकता है, वो दूसरे को दे नहीं दे सकता है इस्तेमाल करने के लिए, वरना जो भारत ये बेच रहा है वो रद्द कर सकता है, रोक सकता है। क्या है भारत की रक्षा निर्यात नीति? इसका क्या क्या पॉलिसी है। हाल ही में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने बताया था कि पिछले वित्त वर्ष में कुल रक्षा निर्यात 2.5 अरब डॉलर के पार पहुंच गया था और उनका लक्ष्य इसे 2029 तक 6 अरब डॉलर तक बढ़ाना है। इस पूरे मामले पर एक भारतीय अधिकारी ने कहा कि दिल्ली स्थिति पर नजर रखे हुए हैं। हालांकि एक रक्षा उद्योग के अधिकारी ने कहा कि भारत ने यूरोप को आपूर्ति बंद करने के लिए कोई कदम नहीं उठाया। राइटर्स द्वारा किए गए इस इंटरव्यू में अधिकांश लोगों ने इस मामले की संवेदनशीलता के कारण नाम ना बताने की शर्त पर बात की थी। तो I hope कि आपको इस वीडियो से समझ में आ गया होगा। तो जितना भी जो ये रिपोर्ट आ रहा है, आर्टिकल आ रहा है कि भारत जो है वो अपना वेपन जो है ukraine को दे रहा है ताकि वो Russia पे वॉर कर सके, और एक तरफ India Russia का रिलेशन बहुत अच्छा है। India तो चाहता है कि ये दोनों का जो लड़ाई है इतने जो दो साल से चल रहे वो रुक जाए। इसी कारण ही मोदी जी और मीटिंग के कारण मोदी जी बार बार ukraine के प्रेसिडेंट से और फिर पुतिन से मिलते हैं ताकि ये मामला जो है सलट जाए पीस पीसफुल तरीके से। तो यहाँ पे जो रिपोर्टर्स हैं बोल रहे हैं कि ukraine यूज़ कर रहा है, पर ukraine को India बेचा ही नहीं है अपना वेपन। यूरोपियन कंट्रीज़ को, कुछ कुछ कंट्रीज़ को बेचा है, जो वो यू, जो वहाँ यूरोपियन कंट्रीज़ है वो फिर ukraine की मदद कर रहे हैं। अब वो फ्री में दिए हैं या फिर वो कर्ज ले, कर्ज लिया है, तो इनडायरेक्टली जो है ukraine यूज़ कर रहा है वेपन India. और अभी तक बताया जा रहा है कि जो ukraine यूज़ किया है वो अभी तक का एक परसेंट भी यूज़ नहीं किया है। जो India वेपन जो यूज़ किया हुआ बोल रहे हैं वो एक परसेंट भी नहीं है जितना अभी तक इस्तेमाल किया है। नमस्कार, स्वागत है Bharat Yojna पे। मेड इन India तोप के गोले पहुंचे ukraine. दोस्त रूस के विरोध के बावजूद भी भारत ने नहीं रोका। रिश्तों में खटास का बड़ा दावा किया जा रहा है। बताया जा रहा है कि जो indian weapons जो है वो ukraine को दिया जा रहा है। तो इसी टॉपिक के बारे में आज हम डिस्कस करने वाले हैं। रूस और ukraine का युद्ध चल रहा है। इस बीच भारतीय तोप के गोले ukraine में इस्तेमाल होने की खबर आई है। news एजेंसी राइटर्स ने रिपोर्ट में दावा किया है कि भारत की ओर से यूरोपीय देशों को सप्लाई किए गए तोप के गोले ukraine पहुंच रहे हैं। इस पर रूस आपत्ति।